नमस्कार, सिमन के रसोरी की ओर से सभी भारतवर्सियों को रिपब्लिक डे की हर्दिक सुपकाम नाएं आज हम इस रिपब्लिक डे के उपलक्स में सुझी की ट्राइक्रलर परफी बनाएंगे यह बरफी बनाना बहुत ही इजी है और खाने में यह बहुत ही टेस्टी होती है तो अगर आज की राज के आपको मेरी पसंद आये तो में चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब परियों शेयर करें तो चलिए सुझी की ट्राइक्रलर परफी बनाना हम सुरू करते हैं ट्राइकरलर सुझी की बरफी बनाने के लिए मैंने यहां पर एक कप सुझी लिए बिल्कुल बारिक सुझी लिए मैंने यहां पर सुझी रवा एस मोलिन आप जो भी इसको बोलते हो एक कप मैंने यहां पर मावा लिया है एक कप से थोड़ी सी कम मैंने यहां पर चीनी लिया चीनी आप अपने टेस्ट के कोडिंग कम ज्यादा कर सकते हैं अधा कप मैंने यहां पर देशी घी लिया है, एक तुथाई चोटी चम्मच इलाइची पाउडर, एक पिंच मैं यहां पर ओरेंज डेड फूड कलर यूज करूँगी और एक पिंच यहां पर मैं ग्रीन फूड कलर यूज करूँगी, बर्फी बनाने के लिए मैंने सबसे प और मीडियम फ्लेम पर हम सुजी को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे, फ्लेम यहां पर हमें मीडियम रखनी है, तेज निकरनी, अगर तेज फ्लेम पर हम सुजी को चलाएंगे तो यह थोड़ी सी जल सकती है, इसलिए इसको हम मीडियम फ्लेम पर ही चलाते हुए गो यह आप देख सकते हैं हमारी सुजी अच्छी गॉल्डन ब्राउन हो चुकी है अच्छे से सिख चुकी है अच्छी खुस्भू भी आ रही है अब इसमें हम यह मावा डाल देंगे गैस की फिलेम हम यहां पर लो रखेंगे और मावे को हम सुजी में अच्छे से मिक्स करने के बाद अब गैस की फिलेम हम बंद कर देंगे और इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम सेम कड़ाई में चासनी बना के त्यार करेंगे इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे आधा कप के करीब पान डालेंगे और यह चिनी डाल देंगे बस हम इसको थोड़ा सा और पका लेंगे हमें चासनी ज्यादा अगाड़ी नहीं बनानी बस चिनी घुलने के थोड़ी सीधेर और पका लेना इसको हमारी सुगर सिरफ बन के फिर त्यार हो जाएगी ये हमारी सुगर सिरफ क्यार हो चुकी है अब इसमें हम ये इलाइची पाउडर डाल देंगे मिक्स कर देंगे आब गैस की फ्लेम हम बिल्कुल लौ कर दें 가장 अब इसमें हम ये सुजर्णी और मावार डाल देंगे हमें मच्री तो साज चीजों deputy मिक्स कर लेंगे क्योंन पूब है है इस पूंगर शिराफ को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया अब गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे लेट में निकालने के बाद आज भी सके 15 रिवें कर लेंगे बराबर बराबर तिन इससे कर लेंगे एक में हम ग्रीन कलर डालेंगे एक में ओरेंज रेड और एक हम ऐसे ही छोड़ेंगे अब इन में हम कलर डाल देंगे इसमें हम ये ओरेंज रेड डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा कलर डालेंगे और दूसरे में ये ग्रीन कलर अब इनको हम मिक्स कर देंगे चमल से यह हमारा केसरिया कलर त्यार हो चुका है अब हम ग्रीन कलर त्यार कर लेंगे इस तरह में लाके यह हमारा ग्रीन कलर भी त्यार हो चुका है अब इनको हम सेट करने के लिए एक प्लेट में डाल देंगे अब बर्फिजमाने के लिए मैंने यहाँ पर एक प्लेट लिया है प्लेट को मैंने घी से ग्रीज कर लिया है अब इसमें हम सब्सक्रे पहले यह ग्रीन वाला मिक्सर दालेंगे। जिरीन डालने के बादे इसको अब इस तरह से थोड़ा सा फ्लैट करेंगे। जिरीन मिक्सर सेT करने के बादे इसमें हम बाइट वाले मिक्सर ढालेंगे। कि इसको भी हम अच्छे से उपर कर देंगे अच्छे सेट कर देंगे अब लाश्ट में हम यह और इंज वाला डाल देंगे अब हम बर्फी को सेट होने के लिए आदा गंटे के लिए किसी ठंडे जगह पर रख देंगे अदा गंटे में हमारी बर्फी अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर इसके हम मंचा एपीसिज काट लेंगे अदा गंटा हो चुका है हमारी बर्फी भी अच्छे से सेट हो चुकी है अभी इसके हम चकु से एपीसिज कर लेंगे अब इनको हम निकाल लेंगे तो यह देखिए हमारी कितनी अच्छी वर्फी बनी है इनको हम प्लेट में रख देंगे और यह लीजिए हमारी सुजी की ट्राइकलर वर्फी बन का त्यार है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है खाने में यह बहुत ही टेस्टी होती है और इन्हें बनाना बहुत ही असान है तो आप भी अपने घर पर इसे जरूर ट्राइ करें तो फ्रेंड आज की ट्राइकलर की वर्फी की रेस्पी आपको मेरी कैसी लगी कमेंस बस पर जरूर लिखे मैं उमीद करते हूं कि आज की रेस्पी आपको मेरी पसंद आई होगी अगर आज की रस्पी आपको मेरी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें ति मिलते हम एक नई रस्पी के साथ आज की रस्पी देखने हैं आपका बोड़ को धन्यवाद